क्या आप एक smartphone खरीदना चाहते हैं जो दिखने में को बसूरत हो और बढ़िया camera के साथ आता हो लेकिन आपका budget जो है वो 20,000 रुपए के आसपास ही है 20,000 रुपए से ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करना चाहते तो चलो आज बात करते हैं वीवो V20 SE की वीवो की V20 सिरीज का latest device लेकिन इसमें SE क्यों लगा दिया यार फालतू मैं SE लगाने से आपको लगता कि iPhone SE की याद आती है वीवो V20 SE में SE लग जाने से एनिवे बात जो भी हो आज के इस वीडियो में हम इस वीवो V20 SE का first look impression वीडियो है जिसमें मैं इस phone के बारे में आपको बताऊंगा कि पहली नजर में प्यार वाला मानला है या नहीं तो चलिए ज़रा टाइम देस नहीं करते हैं शुरू करते हैं इसका first impression, first look वीवो V20 SE, वीवो की V20 series का latest device है, SE बुले तो standard edition भी हो सकता है और SE से सस्ता edition भी हो सकता है कि ये भिख रहा है वीवो V20 SE, 20,990 रुपे का जो की सस्ता है करीब 3-4,000 रुपे वीवो V20 series से वैसे वीवो अपनी V20 series को आने वाले वक्त में काफी ज़ादा बढ़ाने वाला है, इसमें 3 फोन आएंगे, वीवो V20 तो launch हो चुका है उसका first look मैंने कुछ हफते बहले आपको दिखा है और review जल्दी आप लोगों के लिए आने वाला है, वीवो V20 SE का first look impression video ये है और इसका review भी जल्दी आएगा, लेकिन वीवो V20 का बड़ा भाई, सबसे बड़ा भाई, वीवो V20 Pro November end तक launch होगा और उस phone का भी हम वीडियो ले वीवो के phones हमेशा से अच्छे ही माने जाते रहे हैं, काफी stylish premium design वीवो के सभी smartphones में देखने को मिलती है, चाहे बले ही वो 10,000 रुपे का phone हो लेकिन दिखने में तो अच्छा ही होता है, और इसके अलावा वीवो ध्यान देता है अपने सभी phones में, वो है उनका camera, तो main इस वी V20 SE में भी इन दोनों चीजों के बारे में ही ध्यान दिया गया है, लेकिन सबसे पहले इस phone के बारे में थोड़ा बहुत मैं आपको बता दे, एक brief introduction दे दूँ कि V20 SE दाम है, इसके 20,990 रुपे, सिर्फ एक ही model launch किया है, सिर्फ एक ही model 8GB RAM और 128GB ROM के साथ आता है, हलांकि इ इसके looks and design पे, तो looks and design wise, first impression wise अगर मैं बोलू, तो काफी अच्छा दिखता है, no doubt, काफी slim trim design है, sleek दिखने में phone काफी लगता है, दूसरी एक अच्छी चीज़ यह है, यह phone हाथ में पकड़ने में, काफी comfortable महसूस होता है यह phone, इसको आप हाथ में अगर पकड़ते हैं, तो ऐ यह phone मतलब जिससे कहा जाए, slippery नहीं है, plastic back panel जरूर दिया गया है, लेकिन वो थोड़ा सा reflective back panel है, जिसमें आपको यह mystery black है, sorry, gravity black जो है, इसमें आपको grey और black के धेरो shades आपको देखने को मिलेंगे, लेकिन जो एक कमी है, जो vivo V20, याने इससे जो महंगा वाला smartphone है, vivo V20, उसके अंदर back panel में, vivo ने एक बहुत खास तोर पर anti fingerprint coating चढ़ा के वो phone दिया था, लेकिन vivo V20 SE में आपको वो anti fingerprint coating नहीं देखने को मिलती, इसी कारण से आप यह देखिए, इस phone को इस्तमाल डब्वे से निकाले हुए, अभी हमें बहुत वक्त नहीं हुआ है, लेकिन vivo V20 SE के ऊपर fingerprint magnet है वहिया, बहुत उंगलियों निशान चपते हैं, मतब आपको इसको हमेशा ऐसे ऐसे घिस घिस के साफ करना ही पड़ेगा इसको कपड़े से, नहीं तो जो इसके साथ clear case हाता है, उसके अंदर इस phone को रखिएगा तो जादा बेटर रहेगा, लेकिन phone देखने में काफी इस phone में जो एक अच्छी चीज जो मुझे देखने को मिल रही है, वो यह की curved edges भी हुआ है, जो इसके edges हैं, काफी curved हैं, जिसके आरब से हातों में, पकड़ने में काफी comfortable महसूस होता है, प्लास्टिक design जरूर है, प्लास्टिक का back panel जरूर है, लेकिन उसके बावजूद भी उपर यह आता है, और साथ में इसमें Funtouch OS 11 का की चड़ी चड़ाई गई है, इसमें थोड़े बहुत bloatware है, अब वो यह देखना पड़ेगा review के दारान की, वो bloatware, क्या धेरों notification भेज भेज के हमें परिशान करते हैं, इरिटेट करते हैं, क्या वो bloatware की वज़े से यह phone long run में slow पड़ता है, नहीं पड़ता है, अब यह review में पता करेंगे, लेकिन bloatware इसके अंदर आता है, धेरों bloatware पहले से preloaded apps जेर सारे आते हैं, वीवो के खुद के भी चीजे हैं, और बाकी भी apps जेर सारे इसके अंदर preloaded आते हैं, जिनकी जरूरत शायद ना भी हो, लेक फुल HD plus resolution वाला AMOLED display दिया गया है, अब AMOLED display तो है, लेकिन इसमें वो जो आजकल fashion में चल रहा है, high refresh rate वाला की, 90Hz का refresh rate, 120Hz का refresh rate, तो भाईया वो चीज नहीं है, इसके अंदर CD simple screen है, लेकिन AMOLED screen है, इसके कारण से आप खुद अपनी आखों से देखिए, आप खुद अप screen के उपर, भले इसके अंदर refresh rate ना हो, लेकिन refresh rate का काम आता है, main तो gaming के दोरान आता है, high refresh rate का, दूसरा high refresh rate का काम, आप web pages स्क्रोल करते हैं, सर्फ करते हैं, तो scrolling के टाइम पर वो जो एक, आप क्या कहेंगे उसे, कई बार छोटा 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 जिटर आता है, जो कई बार आप महसूस भी नहीं करते हैं, लेकिन होता है वो जिटर, तो उसमें थोड़ा सा जरूर काम में आता है, high refresh rate, तो वो high refresh rate इसके अंदर नहीं दिया गया है, लेकिन इसकी screen काफी अच्छी है, dew drop notch design दी गई है, जहां पर इसके selfie camera अंदर fit किया गया, बाकी sensors fit किये गये हैं, इ camera में उपर, काफी जोर देता है, तो इसके अंदर triple camera setup दिया गया है, जो combination है, 48 megapixel का primary lens दिया गया है, 8 megapixel का wide angle है, और 2 megapixel का depth lens इसके अंदर दिया गया है, इसके triple camera setup के अंदर, वहीं बात करें, अगर इसके selfie camera के बारे में, तो यहां पर dual selfie camera नहीं है, जैसा हमें Vivo के कई phones में देखने को मिलता है, यहां पर single selfie camera ही है, लेकिन वह भी resolution है, उसका 32 megapixel का single lens वाला selfie camera इसके अंदर दिया गया है, अब अगर इसके battery की बात करें, तो 4100 mAh की इसके अंदर battery दी गई है, जो 33 watt की fast charging के साथ आती है, और 33 watt का fast charger जो है, वो in box आता है, मतलब ऐसा नहीं कि जैसे कई कंपनिया मार्केट में आपको दिख जाएंगी, जहां पर आपको 45 watt तक की fast charging support कर दी है, लेकिन यहां पर वीवो अपने flash charge 2.0 के साथ, 33 watt के fast charger के साथ आता है, तो इसकी battery का सही report card तो पूरा रिप्ल ग्लोन review हम करेंगे, वीवो V20 SE का, उसमें मैं आपको बताऊंगा, लेकि अपने phone से requirement हो, एक stylish looks और दूसरा, अच्छा camera, अब इसका camera हम use करेंगे, और यह review करेंगे इसके camera का, और वीवो के phones में एक अच्छी चीज जो इसके camera में काफी दिनों से मैंने notice किया, आप देख सकते हैं, यहां पर आपको eye icon पे वो दिख जाएंगे, वीवो के phones की अच्छी आती हैं, जहां hardware साथ दे रेता है, वहां पर तस्वीर hardware की मदद से अच्छी आ जाती है, और जहां पर hardware से कोई कम ही रह गई, छोटी मोटी, तो वो software भी वो का इतना अच्छा है, जो artificial intelligence की मदद से धेरों तस्वीर इन्होंने, इनके engineers ने कीच-कीच के, इसके software को जो मजबूत बनाया है, उसके कारण से वो AI engine भी कई बार तस्वीर को मतलब बना लेता है, तो Vivo V20 SE का review तो आने वाले दिनों में आएगा, first look का video यहीं पर करते हैं, खतम, आप से कहते हैं नमस्ते, मिलते हैं ये बाचुवाले video में